बात करेंगे स्वपरागण के लाभ के बारे में। इससे बने जो बीज होते हैं वो शुद्ध नस्ल के होते हैं। जब स्वपरागण होता है तो उसके द्वारा जो पौधे बनते हैं तो उन पौधों में जो बीज होते हैं वो शुद्ध नस्ल के होते हैं। शुद्ध नस्ल का मतलब है कि जिस तरह के लक्षण उस पौधे में रहे होंगे। मान लीजिए कोई आम का पेड़ है और वो बहुत मीठे फल देता है, तो अब उस आम के जो पेड़ है उसमें स्वपरागण कराया जाए स्वयं से उसी प्लांट के यानी परागकण और वर्तिकाग्र पे पहुंचा करके, तो जो अगली जनरेशन के जो बीज बनेंगे, जो फल बनेंगे, तो उनमें सेम वही लक्षण होंगे जो उस पौधे, मेन पौधे में थे। दूसरा है संतति पादप पैतृक पादप के समान लक्षण वाले। तो जो संतान बनते हैं स्वपरागण होने के बाद जो नए पौधे बनते हैं उनमें वो सारे लक्षण उसके मेन प्लांट के समान होते हैं। स्वपरागण के लिए दूसरों पर निर्भर नहीं। अब एक फ़ायदा स्वपरागण का ये है कि इसको किसी दूसरे पौधे पर निर्भर नहीं रहना पड़ता कि आ, किसी दूसरे पौधे से परागकण जब आएगा तभी इसमें निषेचन होगा, तो वो स्वयं का परागकण है और वो कभी भी उसमें निषेचन कर सकता है। अगला, स्वपरागण में अधिक परागकणों की आवश्यकता नहीं होती। तो स्वपरागण के लिए ज़्यादा परागण की ज़रूरत नहीं होती है, कम परागण से ही काम चल जाता है। अगला है फूलों का रंगीन होना ज़रूरी नहीं। जिन पेड़ों में फूल रंगीन नहीं होते हैं आप समझ लीजिए उसी में स्वपरागण होता है। तो यानी हम ये कहें कि पेड़ रंगीन होगा, रंगीन का मतलब उसमें जो फूल होंगे वो रंग बिरंगे होंगे तभी उसमें स्वपरागण होगा, तो ऐसा नहीं है। पेड़ रंग बिरंगा हो या ना हो, सफ़ेद हो, कैसा भी फूल पेड़ के रंग बिरंगे हों या सफ़ेद हों, कैसे भी हों, उसमें स्वपरागण हो जाएगा। उसके लिए रंगीन होना फूलों का ज़रूरी नहीं है। अगला है फूलों में सुगंध होना ज़रूरी नहीं है। यानी स्वपरागण करने के लिए जो है ये ज़रूरी नहीं है कि फूल जो है सुगंधित हों। अगली चीज़ है कि मकरंद का होना ज़रूरी नहीं है। मकरंद एक चिपचिपा पदार्थ होता है जिसको कीट पतंगे खाते हैं, तो ये भी ज़रूरी नहीं है कि मकरंद उस पेड़ से निकले तभी उसमें स्वपरागण होगा। अगला है स्वपरागण के लिए कीटों या अन्य साधन की आवश्यकता नहीं होती है। तो स्वपरागण जो है उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि कोई कीट पतंगा आए उस फ्लावर पे बैठे और वहाँ से परागकण को दूसरी जगह ट्रांसफ़र करे। तो ये सभी स्वपरागण के फ़ायदे हैं।